नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है Sarkari ITI यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं Bihar ITICAT 2023 में एडमिशन लेने वाले स्टूडेंट के बारे में। यदि आप भी 2023 में Bihar ITICAT का एग्ज़ाम दिए हैं और आपका रैंक कार्ड जारी हुआ है और आप इच्छुक हैं Bihar ITI में एडमिशन के लिए, तो आपको यह वीडियो देखना और समझना ज़रूरी है, क्योंकि इस बार दो स्तर से रैंक कार्ड जारी किया गया है, एक ओपन मेरिट रैंक कार्ड और एक district wise rank card. Open merit rank card से कैसे एडमिशन होगा और डिस्ट्रिक्ट वाइज रैंक कार्ड से कैसे एडमिशन होगा, आपको इस वीडियो के माध्यम से समझाने वाले हैं। सबसे पहले आपको अपना रैंक कार्ड डाउनलोड करना होगा, जिसमें कि आपको ओपन मेरिट रैंक कार्ड और डिस्ट्रिक्ट वाइज रैंक कार्ड दिया गया होगा कि आपके डिस्ट्रिक्ट में, आपके कैटेगरी में आपका क्या रैंक है और ओपन मेरिट में, यूआर में और आपके कैटेगरी में क्या रैंक है। ये दोनों रैंक कार्ड अलग-अलग जारी किए गए होंगे। तो डिस्ट्रिक्ट वाइज रैंक कार्ड से कैसे एडमिशन होगा और ओपन मेरिट रैंक कार्ड से कैसे एडमिशन होगा, क्या दोनों के लिए हम काउंसलिंग करा सकते हैं कि नहीं करा सकते हैं, आपको इस वीडियो में पूरी बात बताई जाएगी कि आपको एडमिशन कैसे लेना है। आपको यहाँ पर सेट मैट्रिक्स दिया गया है। यह सेट मैट्रिक्स BCEC बोर्ड के द्वारा जारी किया गया है। इसमें आपको district wise, category wise number दिया गया है कि सीट कितना है और जो कि 75% सीट रहने वाले हैं, ठीक है। और open seat category wise with number of seat दिया गया कि 25% रहने वाले हैं। यानी कि ओपन मेरिट से आप एडमिशन कराइएगा तो आपको यहाँ पर सेट मैट्रिक्स दिया गया है और आप डिस्ट्रिक्ट वाइज जो रैंक कार्ड जारी किया गया उससे एडमिशन करेगा तो आपको यहाँ पर दिया गया है। इसके बारे में समझाते हैं आपको। हम ITI दीघा घाट पटना के बारे में समझाते हैं। इसको समझ के आप अपने डिस्ट्रिक्ट के जो ITI है उसे आप ओपन कर लीजिएगा। यह पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप पे प्रोवाइड करा दिया जाएगा। इसमें सभी डिस्ट्रिक्ट के ITI कैटेगरी वाइज कितना सीट अवेलेबल है उसको दिया गया है, तो आप यहां से चेक कर सकते हैं। आपको यहां पर देखिए ITI दीघा घाट पटना के बारे में पहले समझाते हैं, उसके बाद आपको समझ में आ जाएगा कि कैसे आपको सेट मैट्रिक्स को पढ़ना है, समझना है और ऑनलाइन चॉइस फिलिंग में ट्रेड देना है। देखिए ITI दीघा घाट पटना जो कि डिस्ट्रिक्ट पटना के हैं, इनमें देखिएगा इलेक्ट्रीशियन, इलेक्ट्रीशियन में देखिएगा यहाँ पर टोटल 120 सीट है, ठीक है। और देखिएगा यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट सीट जो दिया गया है, डिस्ट्रिक्ट वाइज जो सीट वो 90 दिया गया है और ओपन जो सीट दिया गया है वो 30 दिया गया है। यानी कि इनका टोटल कितना सीट था डिस्ट्रिक्ट में, इलेक्ट्रीशियन में जो ITI दीघा घाट पटना था इसमें टोटल 120 सीट था, लेकिन 90 सीट में ही जो पटना के स्टूडेंट है वो लोग इलेक्ट्रीशियन में एडमिशन के लिए भाग ले सकते हैं और इनमें नामांकन करा सकते हैं। और 90 सीट में देखिएगा कैटेगरी वाइज बांटा गया है, जैसे कि you are के लिए 36 है, एससी के लिए 14 है, एसटी के लिए 1 है, ईबीसी के लिए 16 है, बीसी के लिए 11 है, आरसीजी के लिए 3 है, ईडब्ल्यूएस के लिए 5 है, सॉरी 9 है और टोटल देख पाइएगा यहाँ पर 90 है। उसके अलावा देखिएगा एसएमक्यू के लिए 4 है, डीक्यू के लिए 4 है। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले आपको यह समझा देते हैं, जो लिखा गया है D U R, D S C, D S T, ये जो लिखा गया इसका मतलब यह है कि डिस्ट्रिक्ट वाइज you are का सीट, ठीक है, डिस्ट्रिक्ट वाइज एससी का सीट, डिस्ट्रिक्ट वाइज एसटी का सीट और डिस्ट्रिक्ट वाइज ईबीसी का सीट, डिस्ट्रिक्ट वाइज बीसी का सीट और डिस्ट्रिक्ट वाइज आरसीजी। आरसीजी मतलब होता है जो फीमेल कैंडिडेट हैं उनका आरसीजी में रैंक आता है, तो वो लोग ही आरसीजी में काउंसलिंग करा सकती हैं, ठीक है। इसके लिए सिर्फ फीमेल कैंडिडेट ही एलिजिबल है। अब देखिएगा डिस्ट्रिक्ट वाइज ईडब्ल्यूएस और टोटल देखिएगा डिस्ट्रिक्ट वाइज टोटल सीट कितना है, तो 90 सीट है। और देखिएगा डिस्ट्रिक्ट वाइज एसएमक्यू यानी कि भूतपूर्व सैनिक के परिवार का जो लोग हैं उनके लिए 4 सीट है और डिस्ट्रिक्ट वाइज डीक्यू डी उनके लिए है। और देख पाइएगा यहाँ पर ओपन सेट 25% जो कि 30 सीट रहने वाला है, जिसमें कि देखिएगा ओ यू आर लिखा गया है, open merit you are seat, ठीक है। देखिएगा open merit you are seat 12 है, ओपन मेरिट एसी का सीट 5 है, ओपन मेरिट एसटी का सीट 0 है, ओपन मेरिट ईबीसी का सीट 5 है, इसी प्रकार ओपन मेरिट बीसी का सीट 4 और इसी प्रकार आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। अब कैसे एडमिशन होगा उसके बारे में आपको समझाते हैं। जैसे कि आप जो हैं पटना के निवासी हैं, ठीक है, और आपका रैंक जो आया है, आपका रैंक आया है यू आर में आया है 20, ठीक है, यू आर कितना आया है 20, तो आपका यू आर में 20 रैंक है, तो आप देखिएगा यू आर में 36 सीट अवेलेबल है, तो आप जो है फर्स्ट काउंसलिंग में दीजिएगा तो आपको इलेक्ट्रीशियन मिल जाएगा। मान लीजिए कि आपका यू आर में 50 आया है, ठीक है, रैंक 50 आया है या रैंक 60 आया है, तो आप कैसे दीजिएगा। आपका यू आर में देखिएगा टोटल यहाँ पर, तो यू आर देखिएगा पटना के ITI दीघा पटना में देखिएगा तीन सौ अंठावन सीट खाली है, यानी कि तीन सौ अंठावन रैंक तक यू आर के जिन जितने भी हैं स्टूडेंट यू आर में तीन सौ अंठावन सीट खाली है, यानी कि फर्स्ट काउंसलिंग में ही फर्स्ट राउंड का जो अलॉटमेंट लेटर जारी किया जाएगा उसमें तीन सौ अंठावन रैंक तक जितने भी यू आर के कैंडिडेट हैं सबको इनमें बुलाया जाएगा, ठीक है। यदि आप इनमें से कोई भी ट्रेड चूज कर लेते हैं और आपका रैंक इसके अंदर है तो आपको फर्स्ट काउंसलिंग में ही कोई ना कोई ट्रेड दे दिया जाएगा, ठीक है। बहुत लोग सोचते हैं कि हमें इलेक्ट्रीशियन ही फीटर मिलेगा, मेरा रैंक ज़्यादा है तो कैसे मिलेगा, तो ये मुश्किल है, ठीक है, क्योंकि अब तो पहले से भी सीट ज़्यादा कम कर दिया गया है। पहले 100% सीट होता था, अब 75% सीट रखा गया है, समझ गए।
अब मान लीजिए एसी के हैं और ITI दीघाघाट पटना में एडमिशन लेना चाहते हैं, तो देखिए टोटल यहाँ पर सीट कितना अवेलेबल है, तो एक सौ तिरालीस, यानी कि आपका रैंक 120, 140 तक है, 150 तक भी है, तो आपका फर्स्ट काउंसलिंग में हो जाएगा। बशर्ते यह है कि आपको यहाँ पर दिए गए सभी ट्रेड को चॉइस करना होगा, ठीक है। ये सिर्फ दीघा घाट का है। उसके अलावा नीचे आएगा तो देखिएगा ये जो पटना डिस्ट्रिक्ट है, पटना डिस्ट्रिक्ट में और ITI है। और देखिएगा यहाँ पर देखिए ये सारा का सारा पटना डिस्ट्रिक्ट का ITI है। इसी प्रकार आप अपने डिस्ट्रिक्ट में ITI देख लीजिएगा। और देखिए यदि आप जो है सभी डिस्ट्रिक्ट को चॉइस कर लेते हैं, सभी डिस्ट्रिक्ट को चॉइस करने के बाद आप आते हैं पटना डिस्ट्रिक्ट में ही, तो आप यहाँ देखिएगा, यहाँ पर देखिए 636 रैंक है, यानी कि 636 सीट तक अवेलेबल है। आपका रैंक 600 तक है, 650 तक है यू बार में, तो भी आपका पटना में एडमिशन हो जाएगा। लेकिन आपको बशर्ते यही है कि आपको सभी ITI इंस्टीट्यूट को चूज करना होगा और सभी ट्रेड को चूज करना होगा। और आपका देखिएगा एसी में दो सौ तिरपन सीट है, दो सौ तिरपन सीट पे आपका एडमिशन होगा, यानी कि दो सौ तिरपन कैंडिडेट को फर्स्ट काउंसलिंग में ही बुलाया जाएगा। देखिए इसमें क्या होता है कि सभी स्टूडेंट काउंसलिंग के लिए भाग लेते हैं, लेकिन काउंसलिंग में जाते हैं तो उनके पास जानकारी का अभाव होता है, जिसके कारण से उनका काउंसलिंग रुक जाता है या काउंसलिंग कराने के बाद उनका एडमिशन रद्द हो जाता है और वो सीट खाली बच जाता है, ठीक है, जिसके कारण से नेक्स्ट काउंसलिंग यानी कि सेकेंड काउंसलिंग को बुलाया जाता है, जिसे हम लोग सेकेंड अलॉटमेंट ऑर्डर कहते हैं, वो जारी होता है। उसमें भी बहुत लोग जानकारी नहीं लेते हैं कि एडमिशन कैसे होगा और चले जाते हैं और वो काउंसलिंग करा भी लेते हैं और पहुंच जाते हैं काउंसलिंग में और फिर वहां से वापस उनको आना पड़ता है, क्योंकि वो लोग डॉक्यूमेंट अपने डॉक्यूमेंट को अच्छे से नहीं ले जाते हैं और जो वहां पर मांगा गया है वो लोग उनको फुलफिल नहीं करते हैं, जिसके कारण से उनका एडमिशन रद्द कर दिया जाता है, ठीक है। अब समझ लेते हैं ओपन मेरिट रैंक कार्ड से कैसे एडमिशन होगा। देखिए ओपन मेरिट रैंक कार्ड यदि आपका यू आर में 209 आया है, ठीक है, समझ गए, यदि आपका open merit rank card U R में 209 आया है, ठीक है, तो आप जो है ITI पटना में एडमिशन करा सकते हैं। पटना में जितने भी ITI है गवर्नमेंट, आप उनके लिए काउंसलिंग भाग ले सकते हैं और आप सभी ट्रेड को चॉइस फिलअप के लिए देते हैं तो आपका फर्स्ट काउंसलिंग में ही आपका ITI पटना में एडमिशन हो जाएगा, जो आप इंस्टीट्यूट को चूज कीजिएगा। इसी प्रकार आप एसी का देखिएगा पचासी है, यानी कि पचासी रैंक तक आपका है, तो आप किसी भी डिस्ट्रिक्ट के हैं, जैसे मान लीजिए पटना में एडमिशन कराना है और आप कटिहार से हैं, आप मोतिहारी से हैं, ठीक है, आप बक्सर से हैं, आप भोजपुर से हैं, ठीक है, आप मुजफ्फरपुर से हैं, तो आप पटना में जाकर एडमिशन ले सकते हैं। लेकिन आपको जो रैंक देखना होगा वो आपको यू आर में रैंक देखना होगा। इसी प्रकार मान लीजिए गया, गया देखिए गया का भी यू आर में रैंक आया है, यानी कि आप गया में भी जाकर एडमिशन ले सकते हैं।
ठीक है, यानी कि दूसरे डिस्ट्रिक्ट में जाकर ITI में एडमिशन ले सकते हैं। बस शर्त यह है कि उसके लिए 25% ही सीट आरक्षण किया गया है। ठीक है, और यह सीट आरक्षण जो किया गया इसका लाभ आप लोग अच्छे से लीजिएगा। ठीक है, कि जैसे कि यहाँ पर देखिएगा नीचे आया है और सीट दिखा देते हैं आपको। देखिए ये भागलपुर का है। ठीक है, भागलपुर में यदि आपको एडमिशन लेना है तो आप भागलपुर के ही हैं तो आपको अपने district wise, category wise, rank card के अनुसार आपको सीट दिया जाएगा। इसमें यदि आप गया के, पटना के, बेगूसराय के, बक्सर के, भोजपुर के हैं तो आपको ओपन मेरिट रैंक कार्ड से आपको यहाँ पर दिया जाएगा कि आपके ओपन मेरिट रैंक कार्ड से कितना यहाँ पर सीट अवेलेबल है आपको यहाँ पर दिया गया है। तो इसके अनुसार आप काउंसलिंग में करा सकते हैं, भाग ले सकते हैं। और बता दें कि जो ऑनलाइन चॉइस फिलिंग होगा उसके लिए सभी कैंडिडेट एलिजिबल हैं। आपका रैंक कार्ड कितना भी आया हो, आप सभी कैंडिडेट ऑनलाइन चॉइस फिलिंग करा सकते हैं। ऑनलाइन चॉइस फिलिंग को काउंसलिंग नहीं कहा जाता है। ठीक है, बहुत लोग गलती ये करते हैं कि ऑनलाइन चॉइस फिलिंग को ही काउंसलिंग कह देते हैं, जबकि वो काउंसलिंग नहीं कहा जाता है, उसे ऑनलाइन चॉइस फिलिंग कहा जाता है। आपको चॉइस फिलिंग करने के बाद दो राउंड में पहले एडमिशन होता है। फर्स्ट राउंड का अलॉटमेंट लेटर जारी किया जाता है, उसके बाद सीट अवेलेबल जितना बचता है उसके बाद भी आपको देखिएगा सेट मैट्रिक्स जारी किया जाएगा। ठीक है, सेकेंड राउंड में एडमिशन के लिए जितना सीट अवेलेबल रहेगा उसका सेट मैट्रिक्स जारी किया जाएगा सेकेंड राउंड के लिए। फिर आप सेकेंड राउंड में आपका नाम आता है तो आप काउंसलिंग में फिर जा सकते हैं सेकेंड राउंड के। ठीक है, यदि सेकेंड राउंड में भी सीट अवेलेबल बचा रहता है तो आपको लास्ट मौका दिया जाता है जिसे ऑफलाइन काउंसलिंग कहते हैं, उसे आप मॉपअप काउंसलिंग के नाम से जानते होंगे। यदि नहीं परिचित है तो आप जो है Sarkari ITI यूट्यूब चैनल से जुड़े रहें, आपको हर एक जानकारी स्टेप बाय स्टेप देने का और समझाने का प्रयास किया जाएगा। इसका पीडीएफ आप जो है टेलीग्राम ग्रुप पर जाकर डाउनलोड कर।